हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे जुब अच्छे क्लास नाइन से टैंथ में उनको बहुत सारी ची फेस करनी पड़ेंगे अभी शुरूबात में आपको पता है सीबीसी ने अपना पर या प्रैक्टिस पेपर ऑफीशली डाल रखे मैं वह कंपिर करके दिखाओं कि एंसी आटी से कितने डिफरेंट हैं सिर्फ आपको सिर्फ सर्कुलर नहीं देखा है तो तो आप देख सकते हैं आप साफ साब लिखा है नाइन टैंथ और यहां पर आप देख सकते हो 2023 और 2024 यह आपका है यह पिछले साल तक इसमें यही बोला गया था कि competency-based question जो है वह 40% है और यह competency-based questions किस फॉर्म में पूछे जाएंगे आपसे MCQ form में होंगे, case-based होंगे, source-based होंगे बाकी objective questions 20% है remaining 40% आपका long answer, short answer में जाएगा अब यह आप सोचो long answer, short answer को 30% में कर दिया गया और आपका यहां पर यह 10% है बढ़ा दिया गया जो competency-based questions थे वो यहां पर 50% कर दिया गया यही आपने news सुनी होगी ठीके और source-based मतलब इस तरीके से जो MCQ form में questions होंगे और बाकी MCQ अभी भी 20% है इस तरीके की नहीं सुनी होगे लेकिन यह आप देखोगे यह questions हमारे normal textbook से कैसे different होते हैं आपने NCRT पढ़ा है ठीक है अब NCRT में अगर आप देखोगे तो circle पढ़ने के बाद आपको इस type का कोई question नहीं देखेगा ठीक है पूरा circle पढ़ लोगे नहीं देखेगा आपको ठीक है और देखते हैं आप LCM SCF देखो first chapter circle तो अभी आपने नहीं पढ़ा होगा लेकिन आपने LCM और SCF based question तो कर लिए होगे न NCRT से आप बताओ क्या आ अब आपका अंसर यह होगा सर इस टाइप का तो नहीं देखा है मतलब LCM पर खतरना के 6 की पावर 4 8 का स्कॉाइर के इज दिस के क्या positive के positive integer है find the smallest value of k ऐसे questions तो आपने नहीं देखे होंगे अभी पूरे दो exercise में पूरे रियल नंबर में ठीक है अब आप कोगे सर यार फिर कैसे यह questions होई ठीक है और देखो अब कोडिक के सुन का भी बड़ा अच्छा question है लेकिन अगर आपने नहीं किया तो मैं यहीं बोलूँगा आप इसमें नहीं समझ पाओगे यह एक्च्वल में कैया लेकिन जब आप थोड़े दिन बाद वीडियो देखोगे तो आप कोगे यह भी question बास्तों में कोडिक का है ले मैं तो आपसे बोलूगा यह वाला question जो मैंने आपको दिखाया है real number का आप देख लो अगर आपने वह reference book जो की है उसमें अगर इस टाइब question है तो ठीक है अब आपको वह सारे question जो study material है वह सारी चीज़े में करवाने वाला हूं आज मैंने क्या किया कि special class रखी 830 पर ठीक है तो वहाँ पर discuss भी करेंगी कि आपको कैसी strategy बनानी चाहिए कि contentious question अगर 50% है तो इसको आपको कैसे इंप्रूब करने थे को रट्टा वाला काम खतम भाई यह cbc ने किया क्यों है पहले क्यों था था न ncrd रट के चले जाते थे question समझ में आये लेकिन बस process समझ ली छापके आ गये लेकिन अब वो नहीं है अब आपको question की depth समझनी उनको मैं करवाने वाला हूं ठीक है तो आप सब आ जाना उसकी link description में डाल दे रहा हूं तो बस इस वीडियो में आप यही सीखो कि आपको approach develop करनी है वो भी अच्छे से ठीक है reference book आपके लिए ठीक है full में full नहीं दिलवा पाईगी जिससे आप पढ़ाई करते हों आपको extra effort MCQ के लिए डालना होगा अच्छी book थोड़ी सी prefer करनी पड़ेगी extra level पर तयारी करनी पड़ेगी तो उसकी लिए मैं आज 830 मिलूँगा ठीक है और बस पढ़ाई करते रो बोड़ एक्जाम में तबाई मचाएंगे हर साल बढ़िया से बच्चे पढ़ते हैं इस बार भी आ आधर आप पहली बार आ रहे हो फीरी class है लेकिन कोड मांगे तो लगा दिना a4s ठीक है एफ और आगे एल ऐसी लिए फोरें मिलतें नेक्स्ट वीडियो में तब अपना ख्याल रखो पढ़ाई करते रहो लाश्ट में एकी बात बोलूगा कि आप सभी सफलू धन्यवाद